झुंझुनू जिले के सात विधानसभा सीटों में से एक सीट है पिलानी, जो कि सुरक्षित है। यहाँ पे जो लोकसभा सीट है वो भी झुंझुनू के ही नाम से जानी जाती है और वहाँ पे फ़िलहाल बीजेपी का कब्जा है और सांसद है संतोष अहलावत। जहाँ तक बात झुंझ पिलानी की है तो इसमें कोई दो राय नहीं कि या ये जो पिलानी है ये सब लोग जानते हैं कि ये ये एजुकेशन हब के रूप में जाना जाता है और पिलानी का Birla Institute of Technology and Science काफ़ी फेमस है। यहाँ पर देश भर से बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं। जहाँ तक मतदाताओं के लिहाज से विधानसभा सीट का सवाल है तो ये एक सुरक्षित सीट है जिस पे लगभग दो लाख तीस हज़ार के आसपास मतदाता हैं। और 2018 के यानी कि इस विधानसभा चुनाव में कांग्रेस से जो है वो किस्मत आजमा रहे हैं, वो हैं सेवानिवृत्त आईएएस J. P. Chandelia, जबकि बीजेपी ने यहाँ से चिड़ावा पंचायत समिति के प्रधान Kailash Meghwal को उतारा है। कांग्रेस के उम्मीदवार चंदेलिया ने चंदेलिया ने पिछली बार निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पे अपनी भाग्य को आजमाया था, लेकिन वो चुनाव हार गए थे। 2013 में पिलानी सीट पे बीजेपी ने जीत कर दर्ज की थी। दो बार से बीजेपी का यहाँ पे कब्जा है। 2013 में सुंदरलाल जीते थे, जिन्होंने बहत्तर हज़ार बहत्तर तिहत्तर हज़ार के आसपास वोट लिए थे और लगभग चौदह हज़ार के अंतर से अपने विपक्षी उम्मीदवार को उन्होंने हराया था। और 2008 में भी ये सीट बीजेपी ने ही जीती थी और सुंदरलाल जीते थे और कांग्रेस के हनुमान प्रसाद को चालीस हज़ार दो सौ के आसपास के वोट मिले थे। तो कुल मिला जुला करके यहाँ पे दो बार से बीजेपी का कब्जा है और कांग्रेस किसी तरह से ये सीट हासिल करने के लिए बेताब है। लेकिन ख़ास बात यह है कि जो निर्दलीय हैं, यहाँ से जो निर्दलीय लड़े हैं, चाहे बेशक वो पिछली बार चंदेलिया लड़े थे, उन्होंने भी ठीक ठाक वोट हासिल किया था और उसके पहले के चुनाव में भी निर्दलियों का से रहा है यहाँ पे। तो अब देखना यह है कि इस बार सिर्फ बीजेपी और कांग्रेस में ही मुकाबला होता है या पिछली बार की तरह निर्दलीय भी मुकाबले को तिकोना या चतुष्कोणीय बनाते हैं। तो ये हाल है pilani vidhansabha सीट का। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर और उसे सब्सक्राइब कीजिए।